नमस्कार दोस्तों, Mukesh Sahu Classes चैनल पर आपका स्वागत है। लाल कलर का subscribe बटन दिख रहा है, उसे दबाइए, उसके बाद बेल आइकन दिखेगा, उसे दबाइए ताकि सभी वीडियो की जानकारी सही समय पर प्राप्त कर सकें बिल्कुल फ्री में। तो अभी एक आदेश जारी हुआ था, उसको पढ़कर बहुत लोगों को कन्फ्यूजन हो गया कि क्या पंद्रह हज़ार जो शिक्षक भर्ती होने वाली है उसमें रोक लग जाएगी। तो इसके बाद एक और आदेश आया था परसों या कल, तो उसमें यह बताया गया था कि जो भर्ती प्रक्रिया चालू हो चुकी है वो होगी। और आप देख सकते हैं कि शिक्षक भर्ती प्रक्रिया कोई अभी हाल फिलहाल का नहीं है, लगभग एक साल से ज़्यादा हो चुका है। इसको मार्च दो हज़ार उन्नीस में इसका विज्ञापन जारी हुआ था और अभी मार्च से भी आगे निकल चुके हैं। नया स्कूल का सत्र भी शुरू होने वाला है। तो इसमें अगला आदेश आया था, उसमें बताया गया था कि जो प्रक्रिया शुरू हो चुकी है उसकी प्रक्रिया चलेगी, उस पर कोई रोक नहीं होगा। और इसी के संबंध में न्यूज़ में भी आया है, जिसको आप देख सकते हैं, सिर्फ एक बार लेनी होगी वित्त विभाग की स्वीकृति। सरकारी विभागों में जारी रहेगी भर्ती प्रक्रिया, जिसमें हमारा लगभग पंद्रह हज़ार, चौदह हज़ार पाँच सौ से अधिक जो भर्ती होने वाली है उसकी प्रक्रिया भी चलेगी, उसमें कोई रोक नहीं होगी। शिक्षा कर्मियों का होगा संविलियन, संविलियन तो होगा ही, एक जुलाई से उनका होने वाला है। उनका कुछ कागजी कार्य जो है वो चल रहा है, किसी का नहीं पहुंचा, किसी का पहुंचा, ऐसी ऐसी बातें हैं, बाकी उनका होना ही है। और जो लगभग पंद्रह हज़ार शिक्षकों की भर्ती होने वाली है उसका रास्ता साफ ऐसा इसमें लिखा है, देख सकते हैं। वित्त विभाग की ओर से जारी संशोधित आदेश, मतलब वो एक आदेश जारी हुआ था जिसमें रोक लगा दी जाएगी ऐसा लिखा था, उसमें संशोधन करके बाद में और जारी किया गया जिसमें बोला गया कि जारी रहेगा, जो नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है जारी हो चुका है, लगभग आखिरी स्टेज में है, वो होगा कंप्लीट। इस साल भर्ती होगी पंद्रह हज़ार करीब शिक्षकों की, जिसमें सिर्फ नियुक्ति के पूर्व एक बार अनुमति लेना है, बाकी कोई अनुमति और नहीं लेना है। तो इसमें आप देख सकते हैं, इसमें बहुत कुछ ये लिखा हुआ है कि संशोधित आदेश के बाद स्कूल शिक्षा विभाग में ही करीब चौदह हज़ार, मतलब चौदह हज़ार पाँच सौ से भी अधिक, करीब पंद्रह हज़ार पर रुकी हुई भर्ती प्रक्रिया फिर से शुरू होने की उम्मीद है। बताया जाता है कि विभाग ने भर्ती की सारी औपचारा औपचारिकता पूरी कर ली है, अब सिर्फ नियुक्ति आदेश जारी होना है, वो व्याख्याता के संबंध में है। बाकी अन्य संवर्ग शिक्षक, सहायक शिक्षक, विज्ञान प्रयोगशाला का अभी पात्र पात्र सूची पहला सूची नहीं आया है, उसमें थोड़ा समय रहेगा। कोरोना संक्रमण की वजह से यह मामला अटक गया था, जैसा कि सभी को पता है। सूत्रों का कहना है कि इस संबंध में वित्त विभाग के पास मंजूरी के लिए फाइल गई हुई है। संशोधित आदेश के बाद अनुमति मिलने की संभावना बढ़ गई है, संभावना बढ़ गई है और नियुक्ति होने की पूरी संभावना है। तो यही एक न्यूज़ था, इसको शेयर कर दीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद, जय हिंद। लाल कलर का subscribe बटन दबाना मत भूलिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए।